बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम लोग construction एंड hydraulic machinery का सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं। तो हमने construction इक्विपमेंट को देख लिया, हमने मटेरियल हैंडलिंग इक्विपमेंट को देख लिया, डिफरेंट टाइप्स के हमने construction के इक्विपमेंट देखे। आज हम ट्रांसपोर्टेशन देख लेते हैं कि हम अपनी ट्रांसपोर्टेशन के इक्विपमेंट कौन कौन से हैं। तो उसमें हम लोग देख लेते हैं कि हमारे पास Conveyors किसके लिए यूज़ होती हैं। तो Conveyors का यूज़ हम पढ़ लेते हैं, इसको हम डिटेल से डिस्कस कर लेते हैं। तो चलते हैं अपने टॉपिक की जानिब। Conveyors जो होती हैं हमारे पास वो चार टाइप्स की होती हैं। Belt conveyor होती है, बकेट Conveyor होती है, स्क्रू Conveyor होती है एंड न्यूमेटिक Conveyor होती है। तो आज हम जो डिटेल से डिस्कस करेंगे वो है हमारी Belt conveyor. तो Belt conveyor क्या है, किस प्रिंसिपल पे एक्ट करती हैं, तो सबसे पहले हम वो प्रिंसिपल डिस्कस कर लेते हैं। Horizontally or inclined placed motor driven rotating belt on pulleys convey the solid material from feeding point to the discharge point. अब इसका क्या मतलब है कि ये जो Belt conveyor होती हैं ये हमारी या तो हॉरिजॉन्टल पोजीशन में भी हो सकती हैं या इंक्लाइंड पोजीशन में भी हो सकती हैं। ये एक मोटर की मदद से ड्राइवन की जाती हैं और इनके ऊपर, मोटर के ऊपर, मोटर की शाफ्ट पे पुलीज लगी होती हैं और उन पुली के ऊपर आपके बेल्ट्स लगे होते हैं और उन बेल्ट्स पे आपका मटेरियल होता है। और ये मटेरियल कहाँ से कहाँ हम भेजते हैं, ये जहाँ से हमने फीड करना होता है उस पॉइंट से लेकर ये हमारा डिस्चार्ज पॉइंट तक जा रहा होता है। इसके कौन-कौन से कंपोनेंट आ जाते हैं हमारे पास? लॉन्ग कंटिन्यूअस इसमें Belt हो सकते हैं, रोल्स हो सकते हैं, रोलर्स हेल्ड बाय फ्रेम जिनको कहते हैं, belt drive and power supply आपकी होगी और पेरिफेरल डिवाइसेस होंगे आपके जो कि फीडिंग और डिस्चार्ज के लिए यूज़ होंगे। तो चलते हैं, इनको देख लेते हैं। अब Conveyor पार्ट कौन-कौन से हैं, डायग्राम आपके सामने है, तो आप देख लें कि ये आपके पास ओवरऑल Conveyor है, ये सारी क्या है, Conveyor है। यहाँ पे आपका टेल पुली है और यहाँ पे आपकी कह सकते हैं ये भी एक टेल पुली है। अब क्या है, इस सारे के ऊपर ये आप देख सकते हैं कि फीड आप यहाँ से करेंगे, जब ये उसके ऊपर आएगा मटेरियल तो ये यहाँ से मूव करेगा। अब यहाँ पे डिफरेंट पार्ट्स को मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पे आके ये डिस्चार्ज उसमें स्टोर हो जाएगा, यहाँ पे ये डिस्चार्ज हो जाएगा। अब ये क्या है बेसिकली, ये आपके पास closely spaced idler at loading point. तो ये लोडिंग पॉइंट पे आपके पास ये क्या है, पुलीज नीचे लगी हुई हैं। ये जो पुलीज हैं, ये पुलीज क्या करेंगे, ये Belt को मूव करवाएंगी।
और ये जो पुलीज हैं ये आपके पास हेड पुली और आप इसको कह सकते हैं ड्राइव पुली, ये जो मेन पुली है आपकी, ये इन सबको Belt की मदद से क्या करेगी, ड्राइव करवाएगी। और ये क्या है आपकी, ये आपकी टेल पुली है। और फाइनली आपकी पोजीशन जब यहाँ से Belt स्टार्ट होगा इस तरह, तो ये टेल पुली पे एंड होकर दोबारा अपनी पोजीशन को इस तरह कंटिन्यू करेगा। ये दरमियान में आप कह सकते हैं कि ये इनको हेल्पिंग के लिए यूज़ होती है ताकि इसकी मोशन को कंटिन्यू रखें। आगे हम देख लेते हैं Belt conveyor को। अब Belt conveyor में क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं। अब ये तो ऊपर ये जो ब्लैक नज़र आ रहा है आपको, डार्क ब्लैक, ये आपका Belt है। अब नीचे क्या है, उसने बताया है कि ये कितने एंगल पे आप लगा सकते हैं। ये एंगल आपका ट्वेंटी भी हो सकता है, थर्टी फाइव भी हो सकता है और थर्टी फोर्टी फाइव भी हो सकता है। अब यहाँ पे जो है नीचे आपके लगे हुई, ये आपकी रिटर्न एडलर है। ये क्या करेगी, रिटर्न पुली है। जब Belt आपका ऊपर से घूम के आएगा तो इस पुली के थ्रू आपका यहाँ से पास होगी, यहाँ से रिवॉल्व होगा, नीचे की तरफ जाएगा। ये सपोर्टिंग फ्रेम है आपके पास। ये क्या है आपके पास, ट्रफिंग कैरिंग एडलर्स हैं आपके पास। ये क्या करेगा, ये Belt को कैरी कर रहे हैं सारे। और ये आपके पास क्या है, कवर वेयर रिक्वायर्ड। अब अगर आप ओपन एटमॉस्फेयर में इस कवर को चला रहे हैं तो ये आपके पास ऊपर कवर रिक्वायर्ड होगा, ताकि फॉर एग्जांपल आप सीमेंट की ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं तो सीमेंट की ट्रांसपोर्ट के लिए आप ऊपर वेदर कंडीशन से बचाने के लिए ऊपर कवर भी यूज़ करते हो कि जो आपका मटेरियल Belt के ऊपर जो आपका मटेरियल है वो वेदर कंडीशन से सेफ रहे। अब how conveyors फंक्शन, अब हम देख लेते हैं Conveyors हमारे पास फंक्शन किस तरह करती हैं। Materials fall on the moving belt that carries it along. अब मटेरियल Belt के ऊपर आपका आ जाता है और Belt आपका क्या है, आगे मूव कर रहा होता है। Requires a continuous frame and structure to transport the material over the route. अब नीचे कंटिन्यूअस आपके पास सपोर्ट्स होंगी तो Belt क्या करेगा, Belt उनके ऊपर स्टैंड करेगा। एक तो Belt ने उनके ऊपर स्टैंड करना है, सेकेंडली Belt ने पुलिस के ऊपर मूव करना है ताकि आपका मटेरियल एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट हो सके। अब कन्वेयर बेल्टिंग पार्ट्स कौन से होते हैं? एक होता है carcass or the backbone of belt, woven fabric or the material for tensile strength. अब ये क्या है, Belt जो है ये उसका पार्ट है, इसको आप कार केस कहते हो, ये बैकबोन है Belt की, ये Belt में मेन चीज़ है। बे इसको आप कह सकते हैं कि ये उसका मटेरियल है। फॉर एग्जांपल ये अगर अच्छा होगा तो Belt आपका क्या होगा, ज़बरदस्त होगा। Cross carcass is then covered with in the layer of rubber. फिर आप कार केस को रबड़ की लेयर से कवर कर देते हो। अब टाइटनर क्या करते हैं, Tightener are installed to maintain the tension on the belt evenly. अब ये टाइटनर्स Belt के ऊपर टेंशन यूनिफॉर्म रखते हैं, ये नहीं है कि एक साइड पे आपकी टेंशन बढ़ जाए Belt के ऊपर और एक साइड पे कम हो जाए। अगर फॉर एग्जांपल एक साइड पे टेंशन बढ़ जाती है तो वहाँ पे रस्टिंग का फिनोमेना जल्दी होगा, तो उससे बचने के लिए हम लोग टाइटनर यूज़ करते हैं। इडलर्स क्या है, आइडलर्स जिसको कहते हैं। Supports belt and material load. अब इसको मोस्टली पुली भी कहा जाता है। ये क्या करते हैं, सपोर्ट्स Belt एंड मटेरियल इसके ऊपर जो होता है। अब बिल्ट विद ये किससे बनी होती हैं, शाफ्ट सराउंडेड बाय बेरिंग्स। अब एक शाफ्ट होती है जिसके ऊपर या जिसके अंदर बेरिंग लगे होते हैं, बेरिंग्स की मदद से इस शाफ्ट को कनेक्ट किया जाता है। Then roll of steel और रबर। अब क्या होता है, नीचे रोलर होती हैं, ऊपर क्या होती है वो शाफ्ट टाइप होती है, तो वो क्या होता है, एक स्टील का रोलर टाइप बन जाता है जिसके ऊपर Belt आपका रोटेट करता है। टू मेन टाइप्स हैं इसकी, carrying for material and belt, एक तो ये हो गया। सेकंड क्या है कि return support belt on return trip. एक आपका मटेरियल कैरी करने के लिए और एक आपका रिटर्न मटेरियल को, रिटर्न Belt को अपनी पोजीशन पे या एक रिटर्न मटेरियल को चक्कर को कंप्लीट करने के लिए लगाया जाता है। ये डायग्राम से मैं आपको अगेन दिखा देता हूँ। ये आपके पास रिटर्न इडलर है और ये आपके पास मटेरियल और Belt को कैरी करने वाले एडलर्स हैं। और ये आप देख सकते हैं कि ये ड्रम की शेप में है, ये रोटेट होते हैं और इसके अंदर बैरिंग्स लगे होते हैं और उसके ऊपर ये शाफ्ट होती है। आगे क्या आते हैं हमारे पास, कैरिंग इडलर्स क्या आते हैं। Usually trough with three equal size rollers on a frame in mining applications. अब आप देख सकते हैं कि ये कहता है कि ये तीन रोलर्स होते हैं इक्वल साइज के ऑलमोस्ट। अब यहाँ पे आप देखें ये डायग्राम, ये देखें, ये एक रोलर, दो रोलर और तीन, ये तीन इक्वल साइज के हैं। अभी आपको इस एंगल का बताएगा आगे जाके कि ये एंगल क्या हो सकता है। ये जो साइड वाले हैं ट्रफिंग कैरिंग एडलर्स हैं, इनका जो एंगल हो सकता है साइड वालों का कितना, ट्वेंटी, थर्टी फाइव और फोर्टी फाइव होगा। ये आप देख लेंगे, ये वही उसने बात की। ये जो साइड वाले होते हैं इनके एंगल्स क्या होते हैं, इस तरह वेरी कर सकते हैं। अब कैरिंग इडलर्स क्या होते हैं, अब ये फ्लैट भी हो सकते हैं, शैलो ट्रफ भी हो सकता है इनका, और इनकी डीप थ्रू भी हो सकते हैं, ज़्यादा डीप हो सकते हैं। अगर आपकी Belt की पोजीशन पे रिक्वायर्ड है कि आपने किस तरह उस मटेरियल को कैरी करना है एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन, तो ये उसमें डिफरेंट टाइप्स के आप कैरिंग एडलर्स यूज़ कर सकते हैं। आगे रिटर्न इडलर क्या करेगा, अब रिटर्न इडलर का मैंने आपको काम बताया, ये Belt को रिवर्स पोजीशन देगा कि ये अपना 360 चक्कर कंप्लीट करे, 180 डिग्री पे ये रिटर्न करेगा, इसलिए इसको रिटर्न इडलर कहते हैं। Usually flat and one piece, sometime two piece V for belt training means keeping in line through. Spiral rollers to self and belt clean. अब स्पायरल रोलर टाइप होते हैं कि ये Belt को रिटर्न करते हैं, ये मैंने ऊपर डायग्राम में आपको दिखा दिया था।
अब स्पेशलिटी इडलर्स में क्या होनी चाहिए? Impact idlers for taking materials dropping on to belt. अब इम्पैक्ट इडलर्स क्या होते हैं? ये मटेरियल्स को बेल्ट्स के ऊपर डालने के लिए या ड्रॉप करने के लिए यूज़ होती है। अब belt training, training means keeping in line through. अब Belt ट्रेनिंग वाले ये क्या करेंगे, ये Belt को इन लाइन रखेंगे थ्रू आउट। जिस तरह आपके पास वो Belt को यूनिफॉर्म लोड डिस्ट्रीब्यूटर थे, इसी तरह ये आपके पास ट्रेनिंग है, ये क्या करेंगे Belt ट्रेनिंग, ये Belt को इन लाइन रखेंगे थ्रू आउट। आगे आपके पास पुली आ जाती है। अब हेड पुली एक होती है, एक पास टेल पुली होती है, एक ड्राइव पुली होती है। पुली की तीन टाइप्स हैं। हेड पुली क्या करेगी, ये ड्राइवन पुली होती है, ये ड्राइव होती है, ये ड्राइव कर रही होती है बेसिकली। ये शुरू में सॉरी आप कह सकते हैं ये जो हेड के ऊपर लगी होती है वो उसको कहते हैं। टेल पुली जो आपकी एंड पे लगी होती है, और ड्राइव पुली क्या होती है, मोटर के साथ लगी होती है जो इन दोनों को रोटेट करवा रही होती है। ये आप देख सकते हैं अगेन डायग्राम वही, ये आपकी टेल पुली है, ये आपकी क्या है हेड पुली है, और ये आपकी क्या है हेड एंड ड्राइव है। तो ये हेड एंड ड्राइव है और ये आपकी टेल है और ये आपकी क्या है रिटर्न पुलीज, इसके ऊपर इडलर्स लगे हुए हैं। ये उसने अगेन आपको दिखा दिया डायग्राम से बहुत क्लियर। ये आप देख सकते हैं, ये आपका एक हेड होता है, बाकी ड्राइव होते हैं और कुछ आपके पास रिटर्न होती हैं। ये डायग्राम आपके पास देख सकते हैं आप इसको क्लियरली। अब पुलीज क्या होती हैं, एक होती है स्नब पुली, एक होती है टेकअप पुली, मज़ीद देख लेते हैं इसको, और एक होती है ड्राइव पुली। अब स्नब पुली क्या है, usually used to change direction of belt and increase the contact angle with the drive pulley. अब स्नब पुली क्या करती है, ये बेसिकली आपका Belt की डायरेक्शन को चेंज करती है जितनी रिक्वायर्ड होती है आपके पास, और फिर क्या करती है, ड्राइव पुली के साथ कांटेक्ट करती है ताकि प्रॉपर उसकी मूवमेंट होती रहे। टेकअप पुली क्या करेगी, use to maintain tension on the belt left loose enough for some flexibility. अब टेकअप पुली ये क्या करेगी, ये Belt के ऊपर प्रॉपरली टेंशन रखेगी और उसकी फ्लेक्सिबिलिटी को मेंटेन रखेगी कि ये प्रॉपर एक अलाइनमेंट के साथ प्रॉपरली मटेरियल को कैरी करता रहे। ड्राइव पुली क्या करेगी, pulley should be large enough to avoid hard bend at point of tension application. जाहिर सी बात है जो आपका ड्राइव पुली है वो इस तरह की होनी चाहिए कि उसमें टेंशन नहीं आनी चाहिए, मतलब वो बेंडिंग ना हो, वो बेंड ना हो। जहाँ पे आपके पास एक्सट्रीम टेंशन हो रही है Belt के ऊपर तो पुली वहाँ से बेंड ना हो जाए। Pulley should have grab, more grab less tension, mean कि वो Belt को ग्रैब करने की उसके अंदर सलाहियत होनी चाहिए। जितना ज़्यादा ग्रैब करेगी उतनी ज़्यादा उसमें टेंशन कम होगी, तो ईजिली उसको हैंडल कर सकेगी।
Place drive in practical location to minimize the highest tension in the belt. अब ये सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। अब आपने अपनी जो ड्राइव पुली है उसको ऐसी लोकेशन पे लगाना है कि उसके अंदर टेंशन मिनिमम हो, लेकिन काम वो सारे बेल्ट्स को अपनी पावर दे दे, आइडलर पुलिस को दे दे, ड्राइव को दे दे, हेड पुली को दे दे और आपकी टेल को भी दे दे, लेकिन उसके अंदर टेंशन आपने क्या रखनी है, मिनिमाइज रखनी है। ये डिज़ाइन का बहुत अहम पैरामीटर है। अब वर्किंग देख लेते हैं हम लोग। When power is applied to drive pulley, belt start rotating. जब आप जाहिर सी बात है अपनी पावर स्टार्ट करते हो पुलीज को देना, तो Belt रोटेट करना शुरू कर देते हैं। Snubbers maintain contact of the belt with the pulley. अब स्नबर्स क्या करते हैं, वो Belt और पुली का कांटेक्ट एक साथ रखते हैं। क्यों? क्योंकि अगर ये कांटेक्ट एक साथ ना रहे तो वो पुली क्या है एक्स्ट्रा रोटेट कर जाएगी, वहां पे पावर लॉस हो सकते हैं, प्रॉपर आपका Belt मूव नहीं कर सकता। लिहाजा Belt का और पुली का कांटेक्ट होना मस्ट है। Belt move on idlers in direction from feed to discharge. जाहिर सी बात है जहां जगह से आपने शुरू करना है, कैरिंग पॉइंट से लेकर डिस्चार्ज पॉइंट तक इसकी डायरेक्शन होती है। Amount of the material delivered depend upon width and speed of belt. अब कितना आपने मटेरियल डिलीवर करना है, किस रेट से आपने मटेरियल डिलीवर करना है, तो वो डिपेंड करता है कि आपके मटेरियल Belt की विड्थ क्या है। अगर Belt आप ज़्यादा विड्थ का यूज़ कर रहे हैं तो वो ज़्यादा मटेरियल को अपने ऊपर कैरी कर सकेगा। अगर Belt आप कम विड्थ का यूज़ कर रहे हैं तो वो कम विड्थ मटेरियल को के ऊपर कैरी करेगा, क्योंकि प्लेसिंग प्लेस क्योंकि उसके ऊपर जो प्लेस होगी वो आपके पास कम होगी मटेरियल को रखने की। अब हम देख लेते हैं कि इनकी एप्लीकेशंस कहाँ क्या हैं। Transporting of packing material like caps, containers, vials, cement industry में आपका यूज़ हो सकता है, आपका किसी भी चीज़ की पैकिंग के लिए यूज़ हो सकता है, आपने एयरपोर्ट्स पे इसका यूज़ देखा होगा। In blister packing of tablets and capsule strips are moved on conveyors. अब इसने बड़ी ज़बरदस्त बात की है कि जब आपके पास टैबलेट्स और कैप्सूल्स की आपके पास पैकिंग होती है तो वहाँ पे आप Conveyors यूज़ कर सकते हैं ब्लिस्टर्स पैकिंग के लिए। मैन्युफैक्चरिंग ऑफ लॉजेंस के आपके लिए यूज़ कर सकते हैं। एडवांटेजेस में आप देख लेते हैं क्या क्या है। मेंटेनेंस इज ईजी इनकी हो जाती है, available in a variety of sizes, इनके डिफरेंट। अब जिस तरह उसने कहा है कि अगर आपने ज़्यादा मटेरियल को हैंडल करना है तो आप Belt का साइज़ बढ़ा दें, अगर आपने कम मटेरियल को हैंडल करना है तो आप Belt स्मॉल साइज़ का यूज़ कर लें। Belt made of neoprene और टेफ्लॉन पॉलीमर। अब Belt का उसने मटेरियल बना देता है कि ये इस टाइप के हो सकते हैं, इस मटेरियल के बने हुए हो सकते हैं। वेरी कर सकता है कि Belt का लोड क्या है और Belt की यूजिंग कंडीशंस क्या है, कि ओपन टू एटमॉस्फेयर यूज़ करना है आपने, आपने मेडिसिन की इंडस्ट्री में यूज़ करना है तो और टाइप के बेल्ट यूज़ करेंगे, आपने इलेक्ट्रॉनिक्स में यूज़ करना है तो और टाइप के बेल्ट यूज़ करेंगे। अगर आप सीमेंट इंडस्ट्री में चले जाएँ तो वही यहीं पे आप बेल्ट की टाइप्स चेंज हो जाती हैं। अब इसके डिसएडवांटेजेस क्या क्या हैं हमारे पास, इसकी इंस्टॉलेशन जो है वो कॉस्टली होती है हमारे पास, महंगी है, इसकी इंस्टॉलेशन इतनी ईजी नहीं है। तो होप सो आपको ये लेक्चर समझ आया होगा सारा बेल्ट्स Conveyor के बारे में। तो Conveyors की फर्दर टाइप्स को इंशाल्लाह हम अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. Thank you. अल्लाह हाफिज़।